Hello everyone, welcome to my channel. Friends, क्या आप इस पौधे को पहचानते हैं? यदि नहीं पहचानते हैं तो इस वीडियो में बने रहें और इसके बारे में आप जानें। ये बहुत ही उपयोगी पौधा है हमारे शरीर के लिए, हमारे स्किन के लिए। तो चलिए देखते हैं। यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करने से जो भी मैं वीडियो डालूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी और बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, ये पौधा लेमनग्रास के नाम से जाना जाता है। दुनिया के कुछ हिस्सों में लेमनग्रास को स्वास्थ्य के लाभों के लिए महत्व दिया गया है और ये चाय में मिलाया जाता है, उससे भी आपको बहुत ही फायदा मिलता है। इसे आप काढ़ा बनाकर भी खा सकते हैं। इस पौधे का चाय या काढ़ा पीने से आपका वेट लॉस होगा। बुखार होने पर भी ये पौधा का काढ़ा बना के आप पी सकते हैं। अस्थमा के बीमारियों में भी इसे पिया जाता है। ये पौधा एशिया, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया के देशों में पाया जाता था, लेकिन अब इधर भी हमारे भी देशों में ये मिलता है और ये नींबू घास की प्रजाति में पाया जाता है और इसे कुछ दवाइयाँ बनाने में भी उपयोग किया जाता है। इसके पत्तियाँ सुगंधित में जैसे नींबू का ही जैसा लगता है। इसका प्रयोग करने से मधुमेह, कैंसर और हृदय के रोगों और गठिया जैसी बीमारियों में भी ये बहुत ही फायदा होता है। यदि आपको सर्दी जुकाम है, माथा में दर्द है, तो इस पत्तियों का चाय बना के आप पी लेते हैं बिना चाय पत्ती चीनी दिए। सिर्फ इसमें आदि और थोड़ा सा इस पत्तियां को तोड़ के और इसे उबाल के काढ़ा बना के यदि लेते हैं तो आपका शरीर यदि गर्म है, हल्के बुखार भी है, तो भी इसका सेवन से आप ठीक हो सकते हैं। और इसे आप जब भी ले तो एक ही टाइम एक दिन में लेना चाहिए, इसे ज़्यादा भी नहीं लेना चाहिए। और लेमनग्रास का उपयोग आप अपच और सूजन जैसी समस्याओं के लिए भी घरेलू उपचार में इसे ला सकते हैं। पेट में हल्के दर्द या पेट में कुछ हल्के फल्के दिक्कतें आती हैं तो उनका भी आप इसे चाय बनाकर ले सकते हैं। इसमें इन्फ्लेमेटरी गुण, एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो पाचन स्वास्थ्य को सुधार कर सकता है। लेमनग्रास का इस्तेमाल शरीर के साथ साथ आपकी स्किन को भी डिटॉक्स करने में मदद करता है। दरअसल लेमनग्रास की खास बात यह है कि पत्तियों में एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण होते हैं और ये न सिर्फ चेहरे दाग धब्बों को भी कम कर सकता है, बल्कि ये आपकी स्किन को, पोर्स को अंदर से साफ कर सकता है। साथ ही आपकी स्किन ड्राई है, ऑयली है, हर प्रकार की स्किन के लिए फ़ायदेमंद है। साथ ही स्किन के लिए लेमनग्रास के कई फ़ायदे हैं। आइए लेमनग्रास को आप अपने चेहरे पर किस तरह से लगाएंगे वो भी मैं बता देती हूँ। यदि आप इसके पास पत्तियाँ हैं तो ये पत्तियाँ को पीस कर जहाँ दाग धब्बा पिंपल है वहाँ भी आप इसे लगा सकते हैं। और दूसरा तरीका है इस पत्तियाँ को उबाल कर आप इससे पानी को, पानी से आप अपने चेहरे को भी साफ़ कर सकते हैं। और तीसरा तरीका है, आप बादाम का तेल में इस पत्तियाँ को पका लें और कंटेनर में रख दें, फिर उसे आप चेहरे पर हमेशा लगा सकते हैं और चेहरे पर मालिश करें। इस तरह के तीनों ही तरीका स्किन को खूबसूरती को बढ़ाने में काम आएगा फ्रेंड्स। लेमन ग्रास में एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं जो पिंपल पैदा करने वाले बैक्टीरिया से लड़ते हैं और मुहासों को कम करने में मदद करता है। इसमें साइट्रिक एसिड होता है जो कि स्किन को, पोर्स को अंदर से साफ करता है और चेहरे को ऑयल को कम करने और चेहरे की ग्लो को बढ़ाने में भी मदद करता है। आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगेगी तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा और दूसरों को भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग हमेशा खुश रहें फ्रेंड्स। Thank you, bye.